36 गर विदान सवा के मौनसून सत्र के अंतिम दिन विपक्ष ने अविश्वास पस्ताओ दिया है इस पर प्रस्ताओ पर लगातार चर्चा का सिलसिला अभी भी जारी है विपक्ष ने सदन पटल पर सरकार के खिलाफ 109 बिंदूओं पर आरोप पत्र रखा प्रस्ताओ पर चर्चा शुरू होते ही स्पीकर ने सदस्यों से चर्चा के दौरान निजी आरोप प्रत्यारोप से बचने और सुष्टिता का खयाल रखने की बात कही अब विश्वास प्रस्ताओ पर चर्चा काज जैसे शुरू हुई तो कॉंग्रेस विधायकों ने जैश्री राम के जैकारे भी लगाए वहीं मंत्री रविन चौबे ने कहा कि हमारे राम प्रेम बाटने वाले राम है जबकि बीजेपी वाले युधक राम की बात करते हैं इस पर बीजेपी विधायक शिवरतन शर्मा ने कॉंग्रेस सरकार पर राम के विरोध में काम करने का आरोप लगाया नेता प्रतिपक्ष नारायंट जंदेल ने कहा कि भूपेश सरकार को पौने पांच साल बीद गए जितने जूठे वादे उन्होंने किये उसे उजागर करने का सबसे बड़ा अस्त्र अविश्वास पस्ताव है गिप्टी सीम टीए सिंग देव ने कहा कि वरिश्वास पस्ताव की बात है 109 बिंदू है वरिश्वास सदस से उमीद नहीं की जाती कि ऐसी अश्वास पस्ताव की बात है सदन में इस प्रकार की चर्चा हो ये अत्यान दुर्भा के पूर्ण है अविश्वास प्रस्ताव का आसा ये है सरकार नहीं साड़े चार साल पोने पांस साल में जितना करेफसन किया है जितना गोटला किया है आम आदमी के साथ में जो अन्याय हुआ है अत्याचार हुआ है अविश्वास प्रस्ताव उसका प्रतिबिम्ब है बहर सी जनता पार्टी पस कोई मुद्ध नहीं बिना मुद्ध का सरकार पार्टी है पिछले 15 साल में सत्तीगड में क्या क्या काम हुआ यह काड़े काड़ किये हैं 15 साल में अभी बोलते हैं कोई वीजन नहीं